जोशीमठ में एक दिन में 44 और मकानों में दरारें, 55 पैसेंजर्स को छोड़कर उड़ गई गो फर्स्ट फ्लाइट। शमी ने की मॉकडिंग तो रोहित ने ली अपील, शतक से पहले विराट के 2 कैच छूटे। मुरादाबाद में मेडिकल छात्रा से टीएमयू हॉस्पिटल के डॉक्टर ने किया रेप, फिर मंगेतर को भेज दी अश्लील तस्वीरें। मनीष हत्याकांड में 5 पुलिस वालों को मिली जमानत, इंस्पेक्टर पर चलेगा मर्डर का केस। 27 सितंबर को कारोबारी की पीट कर मार डाला था। मुंबई में 28 करोड़ की कोकीन के साथ तस्कर अरेस्ट, कस्टम अधिकारी से बोला जांच में सब बता दूंगा, पहले मुझे मेरी मोहब्बत से मिलवाओ। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का, रुख करते हैं खबर की ओर। लखनऊ में एलडीए ने 15,485 करोड़ रुपए के निवेश की आधारशिला रखी है। वहीं एलडीए के उपाध्यक्ष ने लखनऊ में निवेश सम्मेलन में 68 परियोजनाओं का ब्यौरा प्रस्तुत किया है। साथ ही प्रदेश सरकार के उप मुख्यमंत्री और राज्य मंत्री ने शीर्ष 5 निवेशकों को सम्मानित किया। वहीं एलडीए के उपाध्यक्ष ने बताया कि इसके लिए प्राधिकरण के विभिन्न रियल एस्टेट कंपनियों के साथ करार किया है और राजधानी में इतने बड़े पैमाने पर निवेश होने से 60,000 से अधिक लोगों को आवासीय सुविधा मिलेगी। साथ ही शहर में उच्च स्तरीय अस्पताल, कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स और स्कूल भी बनेंगे। अमरोहा के मुरादाबाद खंड के शिक्षक विधायक को स्नातक एमएलसी चुनाव में बरेली मुरादाबाद क्षेत्र का संयोजक बनाया गया है, जिसको लेकर उन्होंने prime TV से खास बातचीत करते हुए बताया कि स्नातक एमएलसी चुनाव में हमेशा से ही भाजपा की जीत होती रही है। उन्होंने कहा है कि उन्हें पूरा विश्वास है कि इस बार भी बीजेपी के प्रत्याशी रिकॉर्ड तोड़ मतों से विजयी होंगे।
आप बरेली स्नातक चुनाव के संयोजक हैं, क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, बरेली मुरादाबाद स्नातक खंड सीट जो है हमेशा भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतती इसमें रही है और पिछली बार भी हमारे ये चुनाव 25,000 वोट से चुनाव जीते प्रथम वरीयता के अंदर, लेकिन इस बार कोई चुनाव नहीं है कहीं भी। और मैं समझता हूँ कि पिछली बार 1,73,000 वोट था, इस बार 1,69,000 वोट है और इस बार सारा वोट भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा बनाया गया है। तो इसमें कहीं शक शुबा नहीं है, बस केवल ये देखना है कि हम कितने वोटों से जीतते हैं, कितने रिकॉर्ड मत हम बनाते हैं। और मुझे निश्चित यकीन है कि उत्तर प्रदेश में जिस तरह मैं शिक्षक का चुनाव।
रायबरेली में एक महीने बाद बख्शरावां कस्बे में जीएसटी की टीम एक बार फिर देखी गई, जिसको लेकर कस्बे के व्यवसायियों में चर्चाओं का दौर शुरू हो गया। कस्बे के लालगंज रोड पर स्थित ओम धर्म कांटा पर जीएसटी की टीम पहुंची और उन्होंने अभिलेखों की जांच प्रक्रिया शुरू कर दी। जीएसटी अधिकारियों ने ओम धर्म कांटा और उससे जुड़े अन्य व्यापारिक प्रतिष्ठानों के अभिलेखों की जांच शुरू कर दी है। वहीं इस पर अधिकारियों ने बताया कि यह उनके रूटीन चेकअप का हिस्सा है। उसी के तहत वो हर जिले के व्यापारिक प्रतिष्ठानों में जाकर उनके अभिलेखों की जांच करते हैं। Aligarh में पिछले साल की अपेक्षा शहरवासी 5.65% की अधिक बिजली की खपत कर गए हैं। वहीं इस खपत की बिजली की अनुमानित कीमत 4.25 करोड़ रुपए के आसपास की है। इस ओवरलोडिंग की समस्या का कुछ हद तक निदान पाने के लिए विद्युत विभाग ने रातों में भी चेकिंग के लिए टीमें भेजने का निर्णय लिया है। किसी उपभोक्ता के मीटर में ओवरलोड पाए जाने की स्थिति में उसके खिलाफ सीधे मुकदमा दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
जो हमारी मौसम की जो है सर्दी बढ़ी हुई है, तो इसमें जाहिर सी बात है हमारे यहाँ लोड काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है। जो हमारे यहाँ डाटा है उसके अनुसार जो हमने दिसंबर 21 में जो एनर्जी दी थी और दिसंबर 22 में एनर्जी दी है, उसका लगभग 5.65% हमने एनर्जी ज़्यादा दी हुई है। मतलब लोगों ने ज़्यादा इस्तेमाल किया हुआ है और उसकी वजह से हमारे सिस्टम पे अतिभारित भी होता है। तो इसमें लोगों ने अपने लाइफ स्टाइल में या अपने एप्लियंसेस में सुधार किया है, उसको बढ़ा।
Aligarh के स्वर्ण जयंती नगर के एसबीआई बैंक के कार्यालय पर ग्राहक सेवा केंद्र में दर्जनों लोगों ने एसबीआई के खिलाफ जमकर नारेबाजी और हंगामा किया। मौके पर पहुंची पुलिस ने हंगामा कर रहे जन सेवा संचालकों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन वह अपनी मांगों पर अड़े रहे और अपनी मांगों को लेकर प्रधानमंत्री और भारत सरकार के नाम एक ज्ञापन क्रॉसी थाना प्रभारी को सौंपा।
आके उनको बरगला रहे हैं, बात बता रहे हैं, ऐसा मत करो, ये मत करो, वो मत करो।
वर्मा जी आपके आ चुके।
बैठो बैठो
वर्मा भाई क्या कहा आपसे अंदर, किस तरह की धमकी दी गई या वो दिया गया, सांत्वना दी गई?
सांत्वना और धमकी तो नहीं कह सकते, उनका सीधा सीधा औचित्य एक रहता है। उनका औचित्य सिर्फ यही है कि जो भी सीएसपी निर्धारित जगह संचालित है वहां पर संचालित किया जाए। हमने जो अपनी मांग की है ज्ञापन के माध्यम से, उसमें हम सिर्फ यही कहना चाहते हैं कि केवल और केवल जो बैंक परिसर के बराबर में या बैंक परिसर में जो सीएसपी संचालित हैं उनको वहां से हटा के 1 किलोमीटर से लेकर 2 किलोमीटर की दूरी में रखा जाए। जब बैंक परिसर के बराबर में या बैंक में कोई सीएसपी संचालित है।
आप एक वेंडर के द्वारा लागू करते हैं, यदि कोई सीएसपी डिफॉल्टर होगा तो कार्रवाई बैंक करेगी, और वो अगर अपनी समस्या को लेकर आएगा तो पीछे सुनेगा। मतलब दो कानून अलग अलग हो गए। तीसरी बात, कभी भी ग्राहक सेवा केंद्र को बैंक के इन कर्मचारियों ने अपना एजेंट तो छोड़ो, अपना व्यक्ति भी नहीं समझा है। अगर हम 4 बजे के बाद बैंक में पैसा लेने जाते हैं तो हमें मना कर दिया जाता है, गेट का ताला लग रहा है। मतलब वही काम कस्टमर के लिए है और वही काम ग्राहक सेवा केंद्र के लिए है। तो बताओ फिर हम कहाँ जाएं, किससे मांग रखें अपनी? अब इनसे मांग रखते हैं तो ये कहते हैं तुम अनार्गल हो, तुम इसी तरीके से राजनेताओं और
यह ज्ञापन दिया गया, इसको अग्रिम कार्रवाई हेतु उच्च अधिकारियों को भेजा जाएगा। मैं किशनपुर चौकी इंचार्ज SI Mohan Kumar Arya.
Sir, ये ज्ञापन किस आधार पर काय के लिए दिया गया?
ये ज्ञापन इनका कस्टमर केयर का सेंटर है पासिंग गेट में, वहाँ पे इन्होंने इस संबंध में दिया गया है।
Aligarh में गरीबों के राशन की कालाबाजारी थमने का नाम नहीं ले रही है। इसी बीच जिला प्रशासन ने 2 थाना क्षेत्रों में गोदामों पर छापामार कार्रवाई कर करीब 400 बोरे राशन के चावल भरे बरामद किए हैं। साथ ही मौके से 3-4 वाहन भी बरामद कर गोदामों को सील किया गया। वहीं छापामार कार्रवाई की सूचना मिलते ही गोदामों से कुछ लेबर और ration mafia मौके से फरार होने में सफल हो गए। आपको बता दें कि राशन का चावल किसी भी रूप में कालाबाजारी नहीं किया जा सकता है, क्योंकि प्रशासन इस चावल को गरीबों में वितरण करने के लिए भेजता है। गाजियाबाद में ऑटो चालक की मौत पर पुलिस ने एक्शन ले लिया है। लापरवाही बरतने वाले चौकी प्रभारी को सस्पेंड कर दिया गया है। मृतक के परिजनों ने पुलिस पर हिरासत में मारपीट करने का आरोप लगाया है। वहीं पोस्टमार्टम रिपोर्ट और अन्य सबूतों के आधार पर कार्रवाई शुरू कर दी गई है और पुलिस ने तहरीर के आधार पर पुलिस चौकी प्रभारी समेत 3 सिपाहियों के खिलाफ गैर इरादतन हत्या की रिपोर्ट दर्ज कर ली है।
मृतक धर्मपाल पुत्र स्वर्गीय शैतान सिंह निवासी कासगंज के परिजनों द्वारा दिनांक 9/1/2023 को थाना इंदिरापुरम पर एक तहरीर दी गई, जिसमें उचित धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। संबंधित चौकी प्रभारी को निलंबित कर उसके खिलाफ विभागीय कार्रवाई स्टार्ट करा दी गई है। पूरी घटना की मजिस्ट्रेट इंक्वायरी कराने के लिए रिपोर्ट प्रेषित की गई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट एवं अन्य साक्ष्यों के आधार पर नियमानुसार कार्रवाई जल्द की जाएगी।
फरीदाबाद में लगभग 2 साल पहले सदर बल्लभगढ़ थाने में तैनात सब इंस्पेक्टर के खिलाफ दोषियों के एफआईआर से नाम निकलवाकर आरोपियों को बचाने और पद का दुरुपयोग करने का मामला सामने आया था, जिसकी शिकायत मानव अधिकार आयोग में करने वाले एसआई को दोषी पाए जाने विभागीय कार्रवाई की जा चुकी है। वहीं इस मामले से खफा सदर थाने की पुलिस लगातार 2 साल से पीड़ित शिकायतकर्ता को परेशान कर रही थी।
आपका विकास जी, लड़ाई झगड़े का मामला है दो पक्षों में, क्या मामला है, किस बात को लेकर लड़ाई है?
मेरा नाम विकास कुमार है। फतेहपुर। सर, मैं एक आरटीआई कार्यकर्ता हूँ।
जी।
मैंने पुलिस के अगेंस्ट में बहुत सारी आरटीआई लगा रखी हैं और जिसका खामियाजा ये है कि पुलिस मुझे ज़बरदस्ती परेशान कर रही है, मेरे अगेंस्ट में झूठे मुकदमे दर्ज करवाना चाह रही है। जो झगड़ा मैंने नहीं किया है उसमें भी मेरा नाम है। मैंने उसकी आरटीआई लगाई थी। आरटीआई लगाने पे उसका कंप्लेंट हमने वहाँ पे ह्यूमन राइट कमीशन को दिया था। उसका एफआईआर नंबर 258 और।
गोंडा में करनैलगंज डाक बंगले पर आयोजित पत्रकार वार्ता पर भाजपा नेता ने पलटवार किया है। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर चेयरमैन प्रतिनिधि का एक वीडियो वायरल हो रहा था, जिसमें वो कार्य योजना के पारित प्रस्ताव को अपना कार्य बता रहे थे, जिस पर भाजपा नेता ने कहा ये प्रस्ताव चेयरमैन प्रतिनिधि का नहीं बल्कि विधायक और सांसद का भेजा प्रस्ताव है। वहीं जारी हुए चेयरमैन प्रतिनिधि को बाहरी बताया।
मेरा उद्देश्य ये है, मेरा उद्देश्य इसलिए है, मैं आप लोगों को बुलाया हूँ कि कल मैंने कुछ सोशल मीडिया पर मैंने कुछ खबर देखी थी जिसमें समी मच्छन जी द्वारा बताया गया कि जो परिसीमन हुआ है, परिसीमन में जो कुछ शासन द्वारा काम आया है, इसमें माननीय विधायक जी का पत्र है और माननीय सांसद जी का पत्र है। माननीय विधायक जी और माननीय सांसद जी कार्यकर्ताओं से बात करके उनके कार्यकर्ताओं के अनुरूप जो परिसीमन हुआ है क्षेत्र, वहाँ काम के लिए उन्होंने प्रपोजल भेजा था और ईओ साहब द्वारा, जेई साहब द्वारा एस्टीमेट बनवाया गया। अभी कल।
हरदोई में राष्ट्रीय वृद्धा पेंशन योजना के बड़े पैमाने पर गड़बड़ी सामने आई है, जिसमें सत्यापन के दौरान पता चला कि कई मृतकों के नाम पर पेंशन जा रही है। इसके साथ ही हजारों ऐसे लाभार्थी पाए गए जो अपने पते पर ही नहीं रह रहे थे। इस पर जिला समाज कल्याण अधिकारी ने बताया कि ऐसे लोगों की पेंशन ब्लॉक कर दी गई है और सत्यापन होने के बाद ही पेंशन दी जाएगी।
समाज कल्याण विभाग द्वारा राष्ट्रीय वृद्धा पेंशन योजना, जो व्यक्ति 60 वर्ष से ऊपर हो जाता है उसको इस योजना का लाभ उन लोगों को दिलाया जाता है जो बीपीएल श्रेणी में आते हैं। तो उनमें से जनपद में 1,42,495 लाभार्थी हैं वर्तमान में, जिनमें से 97,398 लोगों ने आधार प्रमाणीकरण करा लिया है एवं अवशेष हैं उन 45,470 है, उनको हमने ब्लॉक किया है। ब्लॉक करने का कारण यह है कि विकास खंडों से या नगर पंचायतों से इनका सत्यापन।
अभी के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सर।